रेवी को गाड़ी आई है 2018 मूरल है और इस गाड़ी का लीकेज बंद नहीं हो रहा वो रीजन पता नहीं क्यों नहीं हो पा रहा छह साथ जगा से यह गाड़ी मेरे पास होपी आई है अभी देखो इसका होइसम तोड़ा है यह लोकल होइसम कि इसमें डाला हुआ है ठीक है है और यहां से देखो की लोकल बॉन्ड भी भर रखी है इह बैद कलर की बॉंन इसमें लगाके दो-तीन बार रिव्श्ट करको choice भारी यह यह वाइठीक है यह यहां देखो यह ब्लैक यह दिखो पूंद डिखाने तो यह उलसम लोकल भी आट्सलिए इसको तो मैं बदन ल हो रही वो चीज में दिखाने वाला हूं आपको ठीक है और इसमें पूरा प्रॉपर मेजर सर्विस करेंगे यहां देखो बुरी तरीके से इसका टैपिट कवर लीकेज हो के रखा हुआ है पूरा का पूरा ठीक है तो इस टैपिट कवर को भी रीपेस्ट करेंगे अब यहां ले आओ पीछे लापर वाई इतनी बड़ी तरी गई है जिसकी वज़े से कस्टुमर का नुक्सान हो गया बहुत जारे नुक्सान हो गया और वह क्या कम जर्म 4,000 रुपे एक्स्टा खर्चा है अभी मैं आपको दिखाता हूं यह जो 4,000 रुपे एक्स्टा लाई गई है देख रहे हो यह यह बहुत ही गंदे तरीके से इसमें काम किया गया है देखो अब मैं आपको रीजन बताता हूं यह बार-बार इंगनों लीकेज होने का जो कारण बनना था वो क्या था तो इस तरफ देखो यहां तक न यह मैनोल सील वाली प्लेट रहती है यह बाले ठीक है यह यहां पर अंदर के तरफ यह मैनोल सील लगे हुई है यह फ्लाई विल खुलेगा और फिर इसके बाद ही मैनोल सील ड़ेगे गर हमें मैनोल सील चेंज करनी होती है अब इसमें क्या कमी छोड़ दी भाई ने क्या नुकसान कर दिया कस्टमर का वो दिख आता हूं जरा तो यह देखो इधर यह बोल्ट लगता है यहां पर जब ओल्सम लग जाता है ठीक है एक बोल्ट यहां पर लगेगा और एक बोल्ट लगता है यहां पर ठीक है यहां से वह ब्रैकिट ही तोड़ दिये मैनोल सील बन ठीक है दोस्तों यह देखो अब यहां ब हुआ है क्योंकि अब देखो इधर से इसका क्लच खुलेगा क्लच ओपनिंग फिटिंग की लेबर लगेगी गेर बोक्स की ठीक है जी साथ ही साथ क्योंकि सर्विस हो रही है तो गेरोल भी हम चेंज कर देंगे फ्लाइविल खुल के यह पूरा ब्रैकेट डलेगा नया जिसक और मैनोईल सील है साड़े चार पांस रुपे की तो पांच जार रुपे का खर्चा एक छोटी सी लापरवाई की वज़े से हो गया है तो यह बहुत बड़ी लापरवाई है भाई मानलो अगर इंजनोई लीक हो जाए और कस्टुमर को ना पता चले तो गाड़ी का इंजन सीज होनत तय है तो यह लापरवाई करनी नहीं चाहिए अब हम इसको खोल रहे है गेर बोक्स उतारेंगे मैनोईल सील वगरा सब चीज लाएंगे और इसके इंजनोईल की लीकेज वगरा सर्वीसिंग पूरी मेजर तरीके से करेंगे कर रहे हैं सबसे पहले टैपिट कवर को खोल के रीपेस्ट कर देंगे आज तो इस टैपिट कवर आराम से सूख जाएगा ठीक है ना रीपेस्ट करने के बाद इसका मैं गेर बोक्स खोल के छोड़ दूगा अब ही मैं पीछे के ब्रेक दिखाता हूँ यह देख रहे हो भा अब इस साफ करने पड़ेंगे देखो कितनी दूल जमी पड़ती है पता नहीं क्यों नहीं खोलते है यार पीछे के बिरेक कस्टमर पैसे नहीं देता क्या कलेश फस्ता है मेकानिक को समझ नहीं आती मुझे तो अभी दूसरी साइड कभी खोलता हूँ ऐसी इस तरफ का दे अब इनको मैं चमका देता हूँ एक बार फिर देखना साप सफाई कर दी है ठीक है जी दिखाई देगे नंबर ये ये सफाई हो नहीं छी है दूसरी साइड कभी दिखा रहा हूँ इधर का भी हो गया बढ़िया से अब ये पीछे का पैक हो जाता है सिस्टम पोटल कि देख लो कितनी कंड ये ये तो मकैनिक की जिन्मेदारी बनती है कि मकैनिक देखनी को का रंता है कुछ लोग ऐसे होते हैं और गाड़ी स्टार्ट करके चलना में ये जिम्मेदारी मेकैंिक क्यों होती है कस्ठमर को बताना चलो अंतों आधा ने में तो आभी दिखो यह इगनीशियन कोईल देख रहे हूं कैसे खराब हो रही है ओल भर के खोलता हूं जो राएने सब्सक्राइब कैपिट कवर एकदम साफ सूफ कर लिया है धो मांज के अंदर से भी थोड़ा सा पानी लग गया है इस पर साफ सफाई करके इस पर बोंड लगा के इसको चिपकाते है इसकी अब इसकी आगे की फिटिंग करेंगे अब यह गेरोईल निकाला है ठीक है लगनी रहा मुझे इसक इस उतार रहे है तो एक क्या हाला ठो रख्यों सारा इन जानौंची किसंक मैं इसके पूरी तरीके दो्सफाई करेंगे के वरrai क्या है कि इसको रिप्लेस करेंगे भाइए ठीक है ओर एक लेट इदर से खोल ली है खोल के साफ सफाई कर दील नीचे भी साफ सफाई कर दीली प्लेट लगाने के बाद ही काम स्टार्ट होगा प्लेट आ रही है और क्लच की कंडिशन दिखाता हूं कैसी है एक बार देख लेते हैं तो यह इसका क्लच सेट है यह बिल्कुल खराब होने वाला है अब जादा दिन चलेगा नहीं है जादे जादे 10,000 किलोमेटर यह चलने वाला है और इस किड़ भी मार रहा है बहुत ज्यादा यह देख रहे हो यह ज्यादा नहीं बचे हुए और इस तरफ से तो यह कहीं कहीं से खतम भी हो गए हैं देख रहे हैं यह हो गया यह हो गया तो बचा नहीं है इसमें दम यह यहां खतम हो गया तो इसकी भी बात करते बहुत ज्यादा खराब है इन्हें नए प्लग इसमें डालने वाला हूं निसान के अग्निशन कोईल वगरा सब टाइट कर दिया है अब यह मैं मैंनोल सील और ब्रैकेट दिखाता हूं निसान की ब्रैंडिंग है देखो और यह मैंनोल सील है और यह जो ब्रैकेट था यह तोड़ा था इस तरफ से देखो भाई ने यह तूट रहने है आसे और यह इस तरीके से बोल्ट रहता है यहां पर जो यह ओर टाइट मार दिया दो तीन तरह की बोंड लगी हुई है इसमें देखो वाइट और ब्लेक दो बार यह रिपेस्ट किया गया है और तागत लगा के बोल्टी तोड़ दिया और चलो कोई ब्रैकेट मिलके आए तो यह देखो यह ब्रैकेट है और इसका पार्ट नंबर भी आप देख सकते हो यह सर्च कर सकते हो ठीक है और यह मैन ओयल सील है ओरिजिनल इसको लगा के इस पर पहले यहीं फिक्स कर लेते हैं फिर उसके बाद गाड़े में बिल्ड करते हैं इसको वैल्यो का क्लच सैट म में डाल रहा हूं नया ब्रेंडिंग देखो वैल्यू ठीक है जी अब ही गेर बोक्स में क्लच बेरिंग भी लगा रहे हैं तो यह वाला ओल संप में डाल रहा हूं नया और यह देख लो रिनोल्ट ठीक है जी तो इसको लगाके बोंड लगाएंगे औरिजिनल बोंड भी दिखाता हूं तो यह वाली बोंड है निसान की और भाई इसके प्राइस बढ़ गए देखो 15-26 होगी है पहले 1400 कुछ की आती थी और यह आती है ठीक है यह वाली बोंड लगाके इसको सेट करेंगे गेर बोक्स की फिटिंग कर दिये सारे सेंसर वगरा वाइरिंग वगरा सब लगा दिये ठीक है जी ग्राउंड की वायर लगा दिये प्रॉपर एक्सल भाई नया ही मंगवा दिया है अमने दूसरे एक्सल लगा दिया है एक साल की वारंटी है इसकी अब देखो साफ सफ़ाई मैंने इसकी सारी कर दिये अब मैं नया ओयलसम इसमें लगाने वाला हूँ ठीक है जी बॉंड के साथ नया ओयल संप लगा के टाइट कर दिया है अब देखो यह बॉंड सुकी भी नहीं है घंटा बर हो गया है ठीक है जब पूरा टाइट हो जाएगा तब ओयल फिल्टर लगाएंगे इसमें अब डालने है गेर ओयल डालेंगे 80W 90 HP वाला डालता हूं कुलेंट भी मैंने पूरा फ्लस् किया है रेडिएटर का नीचे वाला पाइप निकालके सारा रे पानी कुलेंट निकाल दिया पानी था इसमें और यहां मैक्स तक इसमें कुलेंट कर लिया है देखो दिखाई दे रहा है डेलेलफी का यहे वाला कुलेंट 확 Songs में दाल चलो तो पूरा कूलेंट डाल देते हैं इसमें सिस्टम की ब्लीडिंग की वीडियो मैंने डाली रखी है एक तो यहां से होती है कूलेंट की ब्लीडिंग एक यहां से होती है दो जग ऐसे तो उसकी वीडियो मैंने डाल रखी है आप देख लेना कूलेंट कर देता हूं फटा फिल्टिर नया छिए इसको लगा देते हैं, Coolant की Bleiding तो कर दिया मैंने, Simple है तीन Bracket में बिठाके इसको filter को लगा देते हैं , फिल्टिर को लगा देते है, अभी इंजन विड्स डालेंगे क्योंकि 2 से ठाई घंटा हो गया है 2 से 182 को हो गए और से कम्प्लीट कर दिया गाड़ी पूरी एयर फिल्टर भी डाल दिया अभी एसी फिल्टर भी रह गया है उसमें चैक करेंगे जब प्लेड करेंगे एस्ट वा जाड़ी में नये सब गाड़ी को स्टार्ट करके देख लीटे हैं। दाल के जी यहींजी फिल्टर निखला है इस गाड़ी में कि इसका कोई नाम पता नहीं है ओहो रिनोल्ट लिख रहा जी पुरा इस चलो यह कंडिशन इसकी अब हम यह वाला लगाते हैं हमारे पैसा रिनोल्ट लिख रहा है ठीक है चलो इसको लगा देते हैं एसी फिल्टर लगाके फिक्स कर दिया है अभी भाई कम से कम चार साढ़े चार घंटे हो गए है ठीक है जी अब इसमें इंजन उइल डालना है दिखाओ ज़रा 5W 30 केस्ट्रोल वाला डालो को पीन लीटर डलता है 2.71 कुल की यह इन जींजन करो हें जबते हैं पूरी कंप्लीट अब करते हैं गाड़ी को स्टाट इंजन उइल डाल लत दिया चलो करो ऑइन चींजन का साउंड देख नया टेल डलती ही है मज़ा आ गया भाई, ठीक है, अभी थोड़ा बहुत क्योंकि इंजन गरम होगा, टैपिट कवर इसका रिपेस्ट हुआ है, विल्सम हुआ है, हलकफुल का दुआ आएगा हो, तो सब साफ हो जाएगा, चलो, बहुत बड़ी, अभी इसका रोड टेस्ट लेते हैं गाड़ी का गाड़ी का कूलिंग फैन भी चल गया है, 99 डिगरी सेल्सियस, मज़ा आ गया भाई, बिल्कुल बड़ी हा टेंपरिचर पे और कोई लीकेज भी नहीं है गाड़ी में, दो बार फैन चल चुका है, यह देखो, यह बंद हो गया, अब हम गाड़ी को बंद कर देंगे, इसक लेबल चेक कर लेंगे, कूल्ऎंट का ठंडी होने के बाद, और थोड़ा सा टोप अप भी कर दिगा, रूड़ी का रोट टेस्ट करके, फैन बेनचेक औरको दुबारा साह से गाड़ी को लगा दिया बाया, वाँषिंग में, प्रैसर भोर तकड़ाएं भाई का, ब्रश इसकी धुलाई करवा देता हूं फिर बैक लेंगे भीया का तभी लगा कि अगला रिप्लाइट दे रहा है तो हो गई है सर्विस मजा आदा गाड़ी चलाने में इसका एक्सल ने परेसान कर दिया एक बार वो खराब हो गया था उलते टाइम उसको रिपेर करवाया फिर दिक अब एक छोटी सी लापरवाई की वज़े से गाड़ी में ओइल संप लीकेज था अपस वह प्रवल्लम दूरी नहीं हो रहा वह दूरी नहीं पता क्या हुआ नया वे संपी डाल दिया डालने के बाद बोन लगाई लोकल अब उस लोकल बोन की वज़े से वह सैक नहीं हो गया दुबारा ब्लैक कलर की बोन लगाए फिर से अब वो पुरानी बोन साप नहीं करी पुरानी बोल्ट लगाया ओवर टाइट मार के वो ब्रैकिट तो और ज्यादा लीकेज हो अब उस वज़े जब गेर बोक्स को लाक देका क्लच खराक इसका टैपिट कवर लीके ब बहुत दूर से आयते और अब गाड़ी को लेके सीधा वहीं जाएंगे तो यही था इस वीडियो में अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करो यार अपने दोस्तों में सेर करो कुई रेडी होके तो हम स्पैस लिस्त हैं बहुत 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 दूर से जादा बड़ तो यही था था थैंक यू सो मच जय हम जय पाद